हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज फ्रेंड आपको इस वीडियो में बताएंगे एक धमाकेदार ipo के बारे में जो फ्रेंड मार्केट में ओपन होने जा रहा है, जो कि फ्रेंड तेईस जनवरी से ओपन होगा। तो दोस्तों इस ipo का नाम है nova agritech ipo। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं इस ipo की इंपॉर्टेंस डिटेल। तो फ्रेंड ये ipo तेईस जनवरी से ओपन होने वाला है और पच्चीस जनवरी को लास्ट डेट होगी इसमें अप्लाई करने के लिए। और फ्रेंड इसका ipo इशू प्राइस है थर्टी नाइन से लेकर फ्रेंड इकतालीस रुपये पर शेयर। और दोस्तों इस ipo में रिटेल इन्वेस्टर के लिए पैंतीस परसेंट का रिजर्व रखा गया है, जो कि फ्रेंड काफ़ी अच्छा है। और फ्रेंड ये ipo एक सौ तैंतालीस करोड़ का फ्रेंड ये ipo कंपनी ला रही है, जो कि फ्रेंड काफ़ी छोटा ipo है। और इसमें ऑफर फॉर सेल इकतीस करोड़ का है और फ्रेंड फ्रेश इशू एक सौ बारह करोड़ का है। तो फ्रेंड बहुत छोटा फ्रेंड ये कंपनी ipo ला रही है, तो फ्रेंड इसमें आपको अलॉटमेंट मिलने के चांसेस फ्रेंड काफ़ी कम हो जाते हैं। तो फ्रेंड आप मल्टीपल अकाउंट से अप्लाई करें और फैमिली मेम्बर्स के अकाउंट से भी फ्रेंड अप्लाई करें। और फ्रेंड आपको इस ipo का अलॉटमेंट उनतीस जनवरी को देखने को मिलेगा और तीस को रिफंड आपके अकाउंट में आएगा दोस्तों, और शेयर भी तीस को ही आपके अकाउंट में आ जाएंगे। और इसकी लिस्टिंग फ्रेंड आपको इकतीस जनवरी को देखने को मिलेगी। और फ्रेंड इसमें आपको एक लॉट में तीन सौ पैंसठ शेयर मिलेंगे और एक लॉट के लिए आपको फ्रेंड चौदह हज़ार नौ सौ पैंसठ रुपये इन्वेस्टमेंट करने होंगे। और फ्रेंड आप कंपनी के बारे में डिटेल में इसकी साइट पे जाके जरूर पढ़ें। फ्रेंड एक फर्टिलाइजर सेक्टर की फ्रेंड ये कंपनी है। तो फ्रेंड फर्टिलाइजर सेक्टर में वैसे भी बजट के टाइम पे काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिलती है। तो फ्रेंड बजट से पहले ही इसकी लिस्टिंग देखने को मिल रही है। तो दोस्तों आपको इसमें काफ़ी अच्छा लिस्टिंग है देखने को मिल सकता है। और फ्रेंड कंपनी का रेवेन्यू दो हज़ार इक्कीस में एक सौ साठ करोड़ का था दोस्तों, और दो हज़ार बाईस में बढ़ के एक सौ पचासी करोड़ का हो गया। और फ्रेंड दो हज़ार तेईस में ये दो सौ दस करोड़ का इस कंपनी ने रेवेन्यू जनरेट किया। और फ्रेंड कंपनी का नेट प्रॉफिट दो हज़ार इक्कीस में छः पॉइंट तीस करोड़ का था और दोस्तों दो हज़ार बाईस में ये बढ़ के तेरह पॉइंट सिक्सटी नाइन करोड़ का हो गया। और फ्रेंड दो हज़ार तेईस में ये बढ़ के बीस पॉइंट फोर्टी नाइन करोड़ का हो गया। तो फ्रेंड नेट प्रॉफिट भी कंपनी का लगातार इंक्रीज हो रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और फ्रेंड कंपनी के ऊपर फ्रेंड कर्ज भी है जो इक्यावन करोड़ का था दो हज़ार इक्कीस में, बाईस में ये चौंसठ करोड़ का हो गया और तेईस में दोस्तों ये सत्तर करोड़ का फ्रेंड इस कंपनी के ऊपर कर्ज हो गया। और फ्रेंड इस कंपनी के पास रिजर्व एंड सरप्लस पचास करोड़ का है। तो फ्रेंड इसका अपनी कर्ज फ्रेंड ज़्यादा देखने को मिल रहा है जो इसके पास रिजर्व एंड सरप्लस है। और फ्रेंड ये कंपनी जो फंड जुटाएगी उसका इस्तेमाल फ्रेंड इन्वेस्टमेंट करेगी subsidiary company Nova Agri Science Private Limited for setting up a new formulation plant के लिए दोस्तों। और सेकंड जो है और फ्रेंड जो इसके प्लांट है उसको फ्रेंड एग्जिशन के लिए फंडिंग करेगी दोस्तों। और तीसरा वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट है उसका पूरा करेगी फ्रेंड, और इसकी सब्सिडी कंपनी है उसकी भी वर्किंग कैपिटल को पूरा करेगी दोस्तों। और दोस्तों जनरल पर्पज के लिए भी ये कंपनी इसका इस्तेमाल करेगी। और फ्रेंड इस कंपनी का आर ओ ई अड़तीस पॉइंट सत्ताईस का देखने को मिला है, जो कि फ्रेंड काफ़ी अच्छा है। और इसका आर ओ सी सत्ताईस पॉइंट पच्चीस का है। ये पंद्रह परसेंट से दोस्तों ज़्यादा होनी चाहिए, जो कि फ्रेंड दोनों ही ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, जो कि काफ़ी प्लस पॉइंट है। और फ्रेंड कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी एक से फ्रेंड कम होना चाहिए, ये एक से ज़्यादा देखने को मिला है, जो फ्रेंड एक निगेटिव पॉइंट है इस कंपनी के लिए। और फ्रेंड कंपनी की रिटर्न ऑन नेटवर्थ बत्तीस परसेंट की फ्रेंड इंक्रीज हो रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। फ्रेंड इसका अर्निंग पर शेयर कम देखने को मिला है, थ्री पॉइंट फोर्टीन का देखने को मिला है। फ्रेंड इसका पी तेरह पॉइंट जीरो फाइव का देखने को मिला है, जो फ्रेंड लिस्टिंग के बाद ये अठारह का हो जाएगा। तो फ्रेंड लिस्टिंग के बाद इसका पी थोड़ा बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। चलिए फ्रेंड अब कंपेयर करते हैं इसके जो लिस्टेड कंपनी है उससे फ्रेंड इसका पीयर कंपेरिजन करते हैं दोस्तों तो इसका पी फ्रेंड तेरह पॉइंट जीरो फाइव का देखने को मिला है। इस कंपनी का स्टॉक भी काफ़ी कंपनियों से कम देखने को मिला है फ्रेंड। कंपनी फ्रेंड अच्छे वैल्यूएशन पे ipo को लाई है। तो फिर दोस्तों आपको इस ipo में लिस्टिंग गेन भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल सकता है। दोस्तों इस ipo की latestGMP बीस रुपये की देखने को मिल रही है और इसमें अड़तालीस पॉइंट सेवेंटी एट परसेंट का गेन देखने को मिल रहा है, जो फिर लगातार इसकी GMP बीस रुपये की देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड आपको इसमें पचास परसेंट तक का काफ़ी अच्छा गेन देखने को मिल सकता है अभी के हिसाब से। तो दोस्तों आप इस ipo में अप्लाई कर सकते हैं, आपको फ्रेंड काफ़ी अच्छा लिस्टिंग गेन देखने को मिल सकता है इस ipo में। तो दोस्तों इस ipo को बिल्कुल ही मिस ना करें। और फिर अपनी ipo इशू साइज काफ़ी कम लाई है, तो फ्रेंड इसमें आपको अलॉटमेंट मिलने के चांसेस काफ़ी कम हो जाएंगे, लेकिन फ्रेंड फिर भी आपको अप्लाई करना चाहिए और मल्टीपल अकाउंट से अप्लाई करना चाहिए। तो दोस्तों आपको इस ipo की लेटेस्ट अपडेट इस चैनल पे मिलती रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।